स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। निपुणता का आदर्श। Namdev Peshne. गरीबी इंसान को क्या क्या रंग दिखलाती है, ये तो कोई दृढ़ता के साथ नहीं कह सकता। ज्यादातर लोग मानते हैं गरीबी की वजह से इंसान को अपने जीवन में ऊपर उठने के लिए बहुत कठिनाई आती है। इनके लिए विकास मार्ग अवरुद्ध हो जाता है और मजबूरी की हालत में लाचार बन जाते हैं। लेकिन ऐसे ही परिस्थितियों से अगर कोई संस्कार क्षम बालक अपनी बुद्धिमत्ता और कला गुणों के बल पर समाज में एक मान्यता प्राप्त श्रेणी हासिल करने वाला यशस्वी नायक बन जाता है, तो समाज उसे एक आदर्श व्यक्ति के रूप में मान्यता प्रदान करता है। ऐसे ही नायक समाज सेवा में अपने आप को समर्पित कर देते हैं। ऐसे ही श्री Namdev Peshne जी का परिचय हमें निम्नलिखित पंक्तियों में होने वाला है। महाराष्ट्र के भंडारा जिले के बोरगांव नामक छोटे से गांव में एक गरीब किसान के घर दो लड़कियों ने जन्म लिया। लेकिन समाज के धारणानुसार हर परिवार हमेशा पुत्र पाने का इच्छुक होता है। जब उस परिवार में तीसरी औलाद पुत्र के रूप जन्मे तो सब लोग खुशी से झूम उठे। जैसे जैसे पुत्र की आयु बढ़ती गई वैसे वैसे महसूस होने लगा कि अपने पुत्र की दृष्टि बाधित है। गांव में न तो आंखों का डॉक्टर था, न ही परिवार के पास किसी नामी आंखों के अस्पताल तक ले जाने के लिए पर्याप्त धन। अभी तो बच्चा अपना सब काम कर लेता है, जब कभी मौका आएगा तो देख लेंगे। पैसे की कमी और खेती के काम-काज में व्यस्त होने से टालमटोल होती रही। इस बच्चे का नाम नामदेव रखा गया। जब वह स्कूल जाने योग्य उम्र का हुआ तो उसे गांव के प्राथमिक विद्यालय में दाखिल करवा दिया। गांव के विद्यालय के अध्यापक नामदेव के ऊपर सही ढंग से निगाह रखते थे। उन्होंने पाया कि नामदेव की दृष्टि बहुत कम है। इससे वह आम स्कूल में नहीं पढ़ सकता क्योंकि वह फलक पर लिखा हुआ नहीं देख सकता और नोटबुक में लिखने में भी बहुत सारी कठिनाइयां आने से धीमी गति से ही लिख पाता है, वह भी मोटे अक्षरों के साथ। उन्होंने शिक्षा क्षेत्र के उच्चाधिकारियों से जानकारी प्राप्त की कि आसपास कहीं अंध बच्चों के लिए विशेष स्कूल रहिवासी सेवा के साथ उपलब्ध है और कहा। उन्होंने स्वयं जब भंडारा जाकर उस स्कूल में जाकर वहां बच्चे को दाखिल करवाने के सभी जानकारी प्राप्त कर ली और वे जब बोरगांव वापस आए तो वे नामदेव के पिताजी से मिलने उसके घर गए। उन्होंने उसे समझाया कि नामदेव आम स्कूल में नहीं पढ़ सकता।
और उसकी सही तरक्की के लिए उसे शासकीय अंध विद्यालय भंडारा महाराष्ट्र में ही दाखिल करना चाहिए। लेकिन नामदेव की मां नन्हे बच्चे को अपने से दूर नहीं रखना चाहती थी, तो रिश्तेदार और गांव के प्रमुखों ने उसे समझा बुझाकर नामदेव को भंडारा के स्कूल में भेजने के लिए राजी कर लिया। अब नामदेव विशेष स्कूल में पढ़ने लगा। पढ़ाई के दौरान नामदेव कई सारे संगीत वाद्य चलना सीख गया। नामदेव की बुद्धिमत्ता अच्छी होने से वह पढ़ाई में भी अपनी छाप छोड़ता रहा। वह हमेशा वर्ग में पहली तीन श्रेणी लेकर उत्तीर्ण होता था। जब नामदेव सातवीं कक्षा में पढ़ रहा था तो उसे अपने पिता स्वर्गवासी होने का दुखद समाचार मिला। वह जब गांव से पिताजी के क्रिया कर्म पूर्ण कर वापस स्कूल में दाखिल हुआ तो स्कूल के अध्यापकों ने उसका सही मार्गदर्शन देकर उसे पढ़ाई करने के लिए प्रेरित किया। नामदेव की पढ़ाई जारी रही। स्कूली शिक्षा के दौरान नामदेव संभाषण, कला, अभिनय कला और निबंध लेखन जैसे अनेक स्पर्धाओं में सहभागी होकर अनेक पुरस्कार प्राप्त करता रहा। जब शालांत परीक्षा में नामदेव सबसे अधिक गुणों से स्कूल में पहला क्रमांक लेकर उत्तीर्ण हुआ तो कई संस्थाओं द्वारा उसे यह यश प्राप्त करने के लिए गौरवान्वित किया गया। अब अपना जीवनयापन करने के लिए उसे कमाई करने का जरिया ढूंढना आवश्यक हो गया। तब वह छोटी छोटी संगीत नाटिकाएं लिखकर उसे सुरीली संगीत से पेश करने लगा। गाना बजाना जैसे छोटे मोटे कार्यक्रम में भी हिस्सा लेने लगा। उसे इस व्यवसाय में ख्याति प्राप्त हुई, जिससे वह पढ़ाई के दौरान भी और छुट्टियों में थोड़ी बहुत कमाई कर लेता था। कुछ महीनों बाद उसे उसी स्कूल में संगीत शिक्षक के पद पर काम करने का मौका प्राप्त हुआ। वहां वह अपनी प्रतिभा, गुणों और मेहनत के बल पर सबका चहेता बन गया। उस विद्यालय में श्री नखाते नामक मुख्याध्यापक थे। वे हमेशा नामदेव को सही मार्गदर्शन करते रहे। नामदेव की प्रगति से वे बहुत प्रभावित थे। आगे चलकर श्री नखाते पुणे जिले के समाज कल्याण अधिकारी के पद पर नियुक्त हुए। तब उन्हें जानकारी प्राप्त हुई कि ठाणे जिले के बदलापुर नामक गांव में स्थित प्रगति अंध विद्यालय इस स्कूल में अनुदानित म्यूजिक शिक्षक की जगह रिक्त है। उन्होंने श्री Namdev Peshne की सिफारिश कर उसे नियुक्ति दिला दी। प्रगति अंध विद्यालय श्रीमती स्नेहलता मांजरेकर चला रही थी। वह भी जल्द ही नामदेव के गुणों से परिचित हो गई। जिस तरीके से नामदेव अपना दायित्व निभा रहा था, उससे वह प्रभावित हो गई।
नामदेव अब बच्चों को संगीत शिक्षा देते देते उन्हें व्यावसायिक स्तर पर अपनी कला को पेश करने लायक भी तैयार करने लगा, जिसके लिए वह अनेक नाटिकाएं लिखकर समय समय पर और विशेष मौकों पर समाज के सामने प्रस्तुत करने लगा। नामदेव सर ने अपने स्कूल के बच्चों द्वारा स्केटिंग व्हील पहनकर और दोनों हाथों में जलते हुए दिए लेकर ओंकार गणेशा सद्गुरु समर्था इस गाने पर संगीतमय नृत्य का सफल आयोजन किया। वैसे ही उन्होंने नृत्य कलाकार के सर पर थाली में दिए जलाकर अपने चारों ओर नाचते और घूमते रहते बाल बालिकाओं के साथ गरबा नृत्य करने का बहुत ही अच्छा नृत्य गायन भी सफलता से आयोजित कर लिया। वे दोनों कार्यक्रम तो इतने प्रसिद्ध हो गए कि उनके पेश करने के लिए जगह जगह से मांग आने लगी। जब यह अनुभव मैंने खुद परेल मुंबई के दामोदर हॉल में इन दोनों कार्यक्रमों का प्रस्तुतिकरण देखा तो मैंने तुरंत दूरदर्शन मुंबई को संपर्क कर उसे दूरदर्शन सह्याद्री पर प्रसारित करने की सिफारिश कर दी और उसका प्रसारण भी हो गया। नामदेव अपने कई विद्यार्थियों को संगीत क्षेत्र में आगे बढ़ाकर राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तरों के कार्यक्रमों में पेश करने योग्य बनाता रहा। उनमें से कई आजकल इस पेशे से अपना जीवन यापन कर रहे हैं। नामदेव तो था संगीत शिक्षक, पर वह गणित विषय सिखाने में भी निपुण था। स्कूल के विद्यार्थी नामदेव के गणित सिखाने के तरीके से गणित आसानी से सीख लेते थे। वह संगीत के साथ गणित विषय सिखाने में भी नामदेव लिप्त रहा। आज भी नामदेव सर के कई विद्यार्थी याद करते हैं कि उनके जैसा गणित शिक्षक हमने आज तक नहीं देखा। नामदेव सर ने विद्यार्थियों को लेखन कला और संभाषण कला में भी पारंगत करने की भरसक कोशिश की। बदलापुर शहर में कई मौकों पर विद्यार्थियों की कला गुणों का प्रस्तुतिकरण करने से नामदेव जी शहर में मशहूर हो गए। उन्हें सांस्कृतिक और वांग्मयीन तथा सार्वजनिक कार्यक्रमों में हमेशा अतिथि पद ग्रहण करने के लिए निमंत्रित किया जाने लगा। बदलापुर गांव में अनाथ बच्चों के उत्थान हेतु सत्कर्म बालकाश्रम नामक संस्था विकसित होने लगी। श्री नामदेव जी को उस संस्था का विश्वस्त पद पर नियुक्ति सन दो शून्य शून्य पाँच में मिल गई और सन 2008 में उन्हें अध्यक्ष पद पर चुन लिया गया। तब से आज तक वे सत्कर्म बालिकाश्रम की धुरा अपने कंधे पर वहन कर रही हैं। उस संस्था में सरकारी एजेंसियों द्वारा भेजे गए अनाथ बच्चों को रहिवासी सुविधाएं देकर उनका शिक्षण, भरण तथा पोषण अच्छे ढंग से करने की व्यवस्था है। आजकल नामदेव जी का ध्यान दिव्यांग युवा पीढ़ी को रोजगार देने की ओर आकर्षित हुआ है।
आजकल रोजगार पाने के लिए संगणक प्रशिक्षा जरूरी है। इसीलिए उन्होंने ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन नामक संस्था शुरू कर दृष्टिहीन युवाओं को संगणक प्रशिक्षा देने की पहल की है। आगे चलकर उस संस्था द्वारा वे विद्यार्थियों को स्पर्धा परीक्षा उत्तीर्ण होने योग्य शिक्षा देने का भी प्रबंध करने वाले हैं। श्री Namdev Peshne जी को Vision Insight Foundation द्वारा सन 2016 में वीआईएफ श्रीमती पुष्पा सीताराम पाटिल जीवन गौरव पुरस्कार देकर 15 अक्टूबर जागतिक सफ़ेद छड़ी दिन मनाने के लिए आयोजित समारोह में देकर गौरवान्वित किया गया और रोटरी क्लब द्वारा शाल और श्रीफल देकर सम्मानित किया गया। सन 2017 में श्री Namdev Peshne जी को Shobhaben Pratap Bhai Patel school of pharmacy, Vile Parle, Mumbai द्वारा दामोदर हॉल परेल, मुंबई में आयोजित भव्य समारोह में जीवन गौरव पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया। अपने जीवन में बाल्या अवस्था में ही अपने पिता का साया हट जाने से निर्माण हुई घर की चिंताजनक स्थिति से अपने बुद्धिमत्ता और कला कौशल के बल पर अपने आप को यथास्थित स्थापित करने वाले श्री Namdev Peshne आजकल ग्रामीण तथा आदिवासी विभागों से पढ़ाई करने वाले गरीब बच्चों के लिए आदर्श बन गए हैं। वे आदर्श शिक्षक, आदर्श समन्वयक, आदर्श गृहस्थापक और आदर्श निर्देशक बनकर अपने संपर्क में आने वाले हर व्यक्ति को अपना बनाने की कला में निपुण है। इसीलिए वे सबके लिए निपुणता का आदर्श बन गए हैं। हमने तो आसमान से मंजिलें तलाशना सीख लिया है। पहाड़ों मत करो गुरूर अपने पे इतना। हमने भी तकलीफों में खुशियां मनाना सीख लिया है। घटाओ मत करो गुरूर अपने पे इतना। हमने भी आंखों के पानी को सिने छुपाना सीख लिया है। फिजाओं मत करो गुरूर अपने पे इतना। हमने भी फूलों को चमन में नहीं, अपने सिने में उगाना सीख लिया है। और हवाओं मत करो गुरूर अपने पे इतना। हमने तो पंखों से नहीं अपितु हौसलों से उड़ना सीख लिया है। यह पंक्तियां नामदेव जी के जीवन संघर्ष की द्योतक है। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.